कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल होंगे। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने जो है बिल्कुल सिंपल तरीके से जो है पॉकेट जो है कुर्ती में किस तरह से लगानी है वो बताने जा रही हूँ। जिसके लिए देखिए मैंने चौड़ाई में जो है, चौड़ाई में मेरे पास ये देखिए कपड़ा कितना है, छः इंच है, यहाँ आप देख सकते हैं। और यहाँ पर लंबाई में मैंने जो है नौ इंच रखा हुआ है। आप अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। मैंने जो इसमें एक्स्ट्रा रखा हुआ ताकि मेरा इसमें मोबाइल फ़ोन भी ईज़िली आ आ सके। तो इसमें मैंने कोई इसमें आप देख सकते हैं चौड़ाई में मैंने छः इंच लिया हुआ है और लंबाई में नौ इंच लिया हुआ है। नौ इंच लिया हुआ है, अठारह इंच है अगर सिंगल देखें हम, ये डबल लहर में हमने डाला हुआ है। इसमें मैंने साइड से भी कोई इस तरह से, इस तरह से भी एक पॉकेट निकलती है, जिस तरह से हम हाथ रखते हैं इस तरह से इसमें यहाँ से यहाँ पाँच इंच का रखते हैं गैदरिंग और यहाँ से चौक से निशान लगाकर जो इसकी कटिंग कर देते हैं। लेकिन हमने इसमें बिल्कुल सिंपल तरीके से ही इसे बनाना है। और किस तरह से हमने इसको कुर्ती में लगाना है, ये देखिए मेरे पास गर्म कुर्ती है और इसमें मैंने एक साइड से पहले स्टिच कर दिया है। तो ध्यान आया कि मेरे को इसमें पॉकेट लगाने को कहा था, तो मैंने इस तरह से इसमें पॉकेट कहाँ लगानी है, राइट साइड में लगानी है। कहाँ पर लगानी है, राइट साइड में। तो हमने यहाँ पर क्या करना है, जहाँ पर हमारा आर्मोल्स है, ध्यान से देखिए कि यहाँ से हमने कम से कम नीचे जहाँ तक हमारा छः इंच आया, इस तरह से हमने इसमें ध्यान रखना है। आप जो है नीचे तक भी लगा सकते हैं। मैंने जो इसमें कम से कम साढ़े छः, सात इंच, हाँ सात इंच की गैदरिंग में आप अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग छः इंच पर भी ले सकते हैं इसमें पॉकेट लगाने के लिए, और इससे कम तो लेना नहीं है, लेकिन छः इंच से ले सकते हैं एक्स्ट्रा। मैंने इसमें सात इंच पर जो इसमें निशान लगाना है, इस तरह से इसमें हल्का सा, ये मैंने इसमें हल्का सा कट लगा दिया, ओके। और अब यहाँ से हमने इसमें जो है नीचे को जो है यहाँ पर सिलाई डाली हुई थी मैंने, ये सिलाई मैं इसमें निकाल दूंगी जहाँ तक मुझे चाहिए इस तरह से। अब हमने किस तरह से इसमें पॉकेट लगानी है, इस तरह से इसमें पहले हमने इसको उल्टा कर देना है। उल्टा करने के बाद अब हमने क्या करना है, यहाँ से सिलाई डालनी है। इसमें कहाँ से सिलाई, इन दोनों को इस तरह से, इसमें यहाँ से सिलाई इस तरह से नहीं मारनी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने दोनों साइड कट्स लगाए हुए लगाए हुए। तो सबसे पहले हमने ये जो हमारे पास पॉकेट है, इसमें एक साइड से पहले इसे यहाँ से स्टिच करना है। इसमें हमने दो इंच की जो गैदरिंग, यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा मार्जिन के लिए दो इंच भी रखा हुआ है, जो हमारे प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, जैसे पॉकेट सही से नहीं बैठेंगी। लेकिन मैं बताऊंगी किस तरीके से हम इसे बिल्कुल इजी तरीके से इसे किस तरह से बैठाएंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पर जहाँ पर हमने कट लगाया हुआ वहाँ से हम इस तरह से ये जो पॉकेट है इसको उल्टे सीधे का ध्यान रखना है, किस तरह से हमारा सीधी पॉकेट आनी चाहिए अंदर को, तो हमने इस तरह से ध्यान रखना है। ये देखिए तो यहाँ से इस, जहाँ तक हमने कट लगाया हुआ है, वहाँ तक हमने पहले, सबसे पहले दोनों साइड से इसे, पहले इस साइड से स्टिच करना है और फिर दूसरी साइड से इसे स्टिच करना है। यहाँ से एक साइड मैंने पॉकेट स्टिच कर दिया। अब दूसरी साइड से हमने दूसरा पल्ला लेना है इस तरह से, और यहाँ पर हमने कट्स डाला हुआ है, ये देखिए उल्टे सीधे का इसमें विशेष ध्यान रखना है। और यहाँ से हमने इसमें फिर इस तरह से इसके ऊपर से सिलाई डालनी है, ओके। इस तरह से आप देख सकते हैं दोनों साइड से मैंने इन्हें स्टिच कर दिया है। और यहाँ पर ध्यान रखना है, यहाँ पर आपने या तो ओवरलॉक कर लेना है इसमें या इसमें डबल सिलाई डालनी है। किस तरह से, इस तरह से आप इसको फोल्ड करके, ताकि इसके गर्म सूट है तो धागा निकले नहीं। अगर आपके पास इंटरलॉक है तब तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं है तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं। अब हमने क्या करना है, जहाँ पर हमने इसमें फिटिंग का निशान लगाया हुआ है, ये देखिए जहाँ से हमने फिटिंग का निशान यहाँ से इस तरह से लगाया हुआ है, तो यहाँ पर, यहाँ तक हमने बिल्कुल सीधा लेना है और यहाँ पर हमने बिल्कुल इस तरह से इसमें पूरी जेब को स्टिच करना है। आप देख सकते हैं यहाँ से मैंने सिलाई डाली है, ये देखिए यहाँ से फिटिंग की सिलाई डाली है और यहाँ से बिल्कुल राउंड में हल्का सा पूरी शेप दे दिया। अब दूसरा जो हमारी दूसरी जो सिलाई है उसको भी हमने यहाँ से इस तरह से देनी है और जहाँ पर फिटिंग की निशान सिलाई है वहाँ से इस तरह से इसमें राउंड डालना है, ओके। इस तरह से आप देख सकते हैं दोनों साइड से हमने यहाँ से देखिए राउंड में इस तरह से बिल्कुल सीधी पॉकेट स्टिच कर दी और यहाँ से भी हमने इस तरह से सिलाई डाली है जहाँ हमारा हिप है हिप तक इस तरह से। अब हम इसे पलटी मारेंगे तो आप देखेंगे इसमें बिल्कुल कोई भी कमी पेशी नहीं रहेगी, ओके। ये देखिए हमने इसमें पलटी मार दी तो आप देख सकते हैं ये हमारी पॉकेट वाली साइड है। यहाँ से ये देखिए हमने फिटिंग दी हुई है और यहाँ पर हमारी पॉकेट लगी हुई है। ये देखिए आप अंदर को डाल सकते हैं इसमें हाथ, पूरा हाथ। तो इसमें हमने अभी कोई कट्स भी नहीं डाला हुआ अंदर से, फिर भी हमारे देखिए बिल्कुल, ये देखिए बिल्कुल इजी तरीके से अंदर को अपने आप ही ये फोल्ड हो चुकी है यहाँ से। देखिए इसमें बिल्कुल पता नहीं लग रहा है कि इसमें हमने पॉकेट ऐड की है। जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा था दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन का, ये देखिए वो हमारा अंदर को इस तरह से चला गया है इस तरह से। और ये हमारे यहाँ पर हिप पे ये देखिए इस तरह से बिल्कुल इजी तरीके से आपको जो पॉकेट लगानी सिखा दी है मैंने। इसमें आपको कोई यहाँ पर मैं आप अंदर देख सकते हैं, इसमें अंदर मैंने कोई कट्स भी नहीं लगाया हुआ, यहाँ से भी कोई कट नहीं लगाया हुआ, यहाँ पर जो राउंड से लिया हुआ है ये देखिए, ये देखिए यहाँ से राउंड की शेप में सिलाई डाली हुई है। तो इसमें कोई कट नहीं लगाया हुआ यहाँ पर भी नहीं, क्योंकि आप बाद में जो है इसको कुर्ती को टाइट या बिल्कुल खुली भी करनी तो ईजिली तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर अभी कोई भी कट्स नहीं लगाया हुआ है, फिर भी हमारा इजी तरीके से जो है पॉकेट बन चुकी है। आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि मैं आपको इससे भी और अच्छी वीडियो शेयर कर सकूँ। Thank you.